हेलो बच्चों, Jyoti's Easy Learning चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज हम देख रहे हैं एट स्टैंडर्ड का जो है हमारा first chapter rational and irrational numbers. तो उसमें हमने जो पहला है इंट्रोडक्शन देखी, नंबर लाइन कैसे, नंबर लाइन पे कैसे दिखाना है वो भी देखा है। आज हम प्रैक्टिस सेट लेने वाले हैं 1.1। तो बच्चों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, तो आप वीडियोस देख पाएंगे अच्छे से। और अगर आप वीडियोस देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए हम देखते हैं 1.1। तो show the following numbers on a number line. और आगे भी है draw separate number line for each example. तो वो मैंने लिखा नहीं है कि हर एक एग्जाम्पल के लिए आपको क्या करना है, अलग-अलग नंबर लाइन निकालनी है। तो जो हमें नंबर दिए हैं वो नंबर लाइन पे दिखाने हैं और हर एक एग्जाम्पल के लिए अलग-अलग लाइन निकालनी है। तो चलिए हम देखते हैं नंबर लाइन पे ये नंबर कैसे दिखाएंगे। तो फर्स्ट तो हमें देखना है डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर पे हमें डिपेंड करता है कि उस लाइन के हम कितने पार्ट निकालेंगे। तो 2 है यहाँ, डिनोमिनेटर 2 है, मतलब हमें 2 पार्ट्स निकालने हैं। तो पहले कौन कहाँ से स्टार्ट करना है, तो बीच में आपको 0 लेना है। तो ये 0 लिया। अब आपको क्या करना है कि 2 पार्ट्स निकालने हैं आगे। तो 1 0 के आगे से स्टार्ट करना है, 1 बोलना है और 2 बोलना है। तो यहाँ आपका 2 पूरा हो गया, जो बड़ा दिखाया है यहाँ आपका 2 पूरा हो गया, मतलब यहाँ पूरा 1 नंबर होगा। तो 2 ही पार्ट्स है अब, तो 1 पार्ट और 2 पार्ट, और यहाँ हमारा 1 पूरा होता है। अब जब आगे देखेंगे कि 1 पार्ट और यहाँ 2 पार्ट, तो यहाँ हमारा 2 पूरा हो जाता है। 1 पार्ट और 2 पार्ट, तो यहाँ हमारा 3 पूरा हो जाता है। फिर 1 पार्ट और 2 पार्ट, तो यहाँ हमारा 4 पूरा हो जाता है। तो ये हमारी नंबर लाइन हो गई। अब हमें देखना है कि जो माइनस नंबर है वो कैसे लिखने हैं। तो माइनस नंबर पे माइनस नंबर लिखने के लिए जीरो के इधर हम लेफ्ट साइड में लिखेंगे। तो ये हमारे पॉजिटिव नंबर्स लिख के हो गए। अब निगेटिव नंबर टू पार्ट्स में हमें लिखने हैं। तो फर्स्ट छोटा वन और यहाँ का जो बड़ा दिखाया है वो पूरा हो गया, मतलब यहाँ माइनस वन आ गया। अब फिर से वन और ये पूरा टू, तो यहाँ हमारा माइनस टू पूरा हो गया। तो ये हमारा टू पार्ट्स में इसको हमने डिवाइड किया है कि वन टू। अब आगे भी आपको ऐसे ही करना है, यहाँ वन और जो बड़ा है वो टू, तो टू पूरा हो गया, मतलब यहाँ माइनस टू हो गया है। अब हमारा यहाँ माइनस थ्री आ जाएगा। आगे भी आपको वन और टू पार्ट्स में लिखना है, तो यहाँ माइनस फोर हो जाएगा। तो ये लाइन के जो एरोस है वो भी हमें पूरे करने हैं। तो लाइन पूरी की। अब हम देखेंगे कि हमारा कौन सा नंबर कहाँ दिखाना है। तो पहले क्या करना है, डिनोमिनेटर देखना है। डिनोमिनेटर देख के पहले लाइन निकालनी है और लाइन निकाल के बीच में जीरो लिखने का है। बाद में हमें जो टू पार्ट्स निकालने हैं वो जीरो के आगे से स्टार्ट करना है, वन टू, और टू जब पूरा हो जाएगा तब हम पूरा वन लिखेंगे। वन टू, टू पूरा हो जाएगा तब टू लिखला लिखा। अब वन पार्ट टू पार्ट पूरा हो गया तो थ्री लिखा, वन पार्ट टू पार्ट पूरा हो गया, अब ये आगे लिखा है तो ये हमें यहाँ यही चाहिए, टू पार्ट्स ही हमें दिखाने हैं। तो यहाँ हमारा बड़ा हो जाएगा, तो ये फोर हो गया। अब ये इधर भी देखेंगे तो one part two part minus one, one part two part minus two, one part two part minus three, one part two part minus four. अब हम लाइन तो बराबर हो गई। अब नंबर्स कौन से दिखाने हैं, थ्री अपॉन टू। तो थ्री अपॉन टू दिखाने के लिए जीरो के आगे से आपको काउंट करना है। तो one two three four five ऐसे आपको काउंट करना है। अब हमें चाहिए थ्री, तो थ्री दिखाने के लिए वन टू और थ्री, थ्री कहाँ आ जाता है, वन के आगे, तो यहाँ हमारा थ्री अपॉन टू आ जाएगा। तो ये हमारा क्या आ गया, थ्री अपॉन टू। कहाँ से काउंट करना है, जीरो के आगे से काउंट करना है। तो ये हमारा थ्री अपॉन टू है।
अब थ्री अपॉइंट टू मतलब क्या? आपको लगेगा कि ये वन के आगे थ्री अपॉइंट टू कैसे हो गया, लेकिन अगर आप फ्रैक्शन सीखे हो तो आपको पता है थ्री अपॉइंट टू मतलब कितना। तो यहाँ हमें थ्री को टू से डिवाइड करना है, टू वन जा टू, तो जो रह गया है वन, तो यहाँ हमारा मतलब है वन पूरा और प्लस वन, और ये जो हमारा डिनोमिनेटर है टू, वो ख-, नीचे लिखना है। तो मिक्स फ्रैक्शन में हमने देखा है ऐसा कि डिवाइड करके हम पूरा नंबर जो आता है वो यहाँ लिखते हैं और जो हमारी रिमाइंडर आती है वो ऊपर लिखते हैं और जो हमारा डिवाइड करते हैं हम जिससे वो नीचे लिखते हैं। तो ये वन हाफ है, तो वन के आगे हाफ है मतलब थ्री अपॉइंट टू है बच्चों। तो आपको लगेगा ये थ्री अपॉइंट टू मतलब क्या है, वन के आगे कैसा थ्री अपॉइंट टू है, लेकिन ये है वन हाफ। तो यहाँ वन पूरा हो गया और थ्री अपॉइंट टू का मतलब है हाफ। तो यहाँ वन हाफ का वन प्लस हाफ मिला के थ्री अपॉइंट टू होता है, इसीलिए ये थ्री अपॉइंट टू मतलब क्या है, वन हाफ। तो ये यहाँ दिखाया हमने। अब सेकंड जो है फाइव अपॉइंट टू, तो फाइव देखना है जो कि प्लस प्लस साइड ही है, तो पॉजिटिव नंबर्स ही है, तो पॉजिटिव लाइन पे ही इधर पॉजिटिव नंबर्स के ही और दिखाएंगे। तो फाइव देखना है अब कहाँ से, जीरो के आगे से। तो यहाँ वन है तो अलग काउंट नहीं करना है, जो कि जो आपको दिखाई दिए पॉइंट्स वो अच्छे से जीरो के आगे से ही काउंट करने हैं। तो ये one two three four five, five यहाँ आ गया टू के आगे, तो यहाँ आपको फाइव अपॉन टू लिखना है। तो फाइव अपॉन टू मतलब कितना, फाइव अपॉन टू आपको पता है कितना, तो टू हाफ, टू के आगे आया है। जैसे हमने इसका किया है वैसे ही फाइव अपॉन टू का भी आता है, टू पूरा और हाफ, टू पूरा और हाफ आता है। तो इसीलिए यहाँ फाइव अपॉन टू है। मैंने बताया है आपको कि कैसे आता है। तो ये भी आपको टू से फाइव को डिवाइड करेंगे और जो मिक्स फ्रैक्शन है वो आएगा टू प्लस हाफ। तो ये है टू के आगे हाफ, इसीलिए ये फाइव अपॉन टू है। तो अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट जो हमारा है माइनस थ्री अपॉन टू।
तो आगे हमें देखना है कि माइनस थ्री अपॉइंट टू के कहाँ लिखेंगे। तो ये मैं रब कर देती हूँ, मैंने आपको समझाने के लिखा है कि कैसे आया। अब देखते हैं माइनस थ्री अपॉइंट टू, तो जीरो के लेफ्ट साइड में जो निगेटिव नंबर्स है वहाँ देखना है। तो ये जो फर्स्ट है वहाँ से आपको काउंट करना है जीरो के आगे से थ्री, थ्री चाहिए हमें, तो थ्री तक जो पॉइंट्स है वो काउंट करने हैं, वन टू थ्री। तो माइनस वन के आगे आया है थ्री, तो यहाँ आपका लिखना है three upon minus three upon two. तो यहाँ आता है minus three upon two, minus one के आगे। फिर से देखिए जीरो के आगे वन वन टू थ्री, तो कौन सा अलग नहीं लेना है, जो भी आता है वो काउंट करते जाना है। माइनस वन माइनस टू है ये हमें नहीं देखना है। तो यहाँ वन काउंट किया तो आगे टू और यहाँ थ्री, तो ये हमारा minus three upon two minus two और माइनस वन के बीच आ गया है। इसका मतलब क्या है, तो माइनस वन और माइनस हाफ, तो ये माइनस वन के आगे हाफ ज़्यादा है, इसीलिए ये माइनस थ्री अपॉइंट टू आया है। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो माइनस थ्री अपॉइंट टू कहाँ आया, टू माइनस टू और माइनस टू और माइनस वन के बीच में। तो ये नंबर हमने दिखाया है, ये नंबर दिखाया है और ये नंबर दिखाया है। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। डिनोमिनेटर देखना है, अच्छे से जी नंबर लाइन पे जीरो लिखना है। ये जो पार्ट्स हमें डिवाइड करने दी है उतने पार्ट लेने हैं, वन टू, और वहाँ हमारा वन पूरा हो गया, वन टू टू पूरा हो गया, one two three one two four पूरा हो गया। यहाँ भी हमने वैसा ही किया, one two minus one, one two minus two, और नंबर लाइन पे हमने नंबर दिखाए काउंट करके जीरो के आगे। तो जीरो के आगे वन टू थ्री, तो थ्री अपॉइंट टू, फाइव चाहिए तो one two three four five, तो फाइव अपॉइंट टू। तो ये ऐसे नंबर लाइन आपको निकालनी है। वन ऑफ एग्जाम्पल हम देखते हैं और बाकी के आपको करने हैं। तो चलिए नेक्स्ट कौन सा है देखते हैं। तो वही निकालना है, लेकिन पार्ट्स अलग-अलग होंगे। जो कि आपके पार्ट्स हैं वो आपको अलग-अलग दिखाने पड़ेंगे। तो नम सेकेंड जो एग्जाम्पल है सेवन अपॉइंट फाइव है, seven upon five minus two upon five.
Minus four upon five, minus two upon five है, माइनस फोर अपॉन फाइव है। चलिए हम नंबर लाइन निकालते हैं। नंबर लाइन निकालने के लिए पहले लाइन निकालेंगे। तो लाइन निकालेंगे और हमें क्या देखना है, पहले डिनोमिनेटर को। डिनोमिनेटर जो है फाइव है, तो हमें फाइव पार्ट्स में उसको डिवाइड करना है और फाइव पार्ट्स हमें हमारे आने चाहिए। तो हम निकालते हैं पहले जीरो, तो बीच में आपको जीरो निकालना है। तो ये जीरो जीरो निकाला। अब आप हमें फाइव पार्ट्स में उसको डिवाइड करना है, तो फाइव पार्ट्स बोलेंगे। पहला वन, टू, थ्री, फोर और ये जो फाइव वाला बड़ा निकालेंगे और यहाँ वन पूरा हो जाएगा। तो वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ वन पूरा हो गया। अब आगे निकालेंगे, वन से स्टार्ट करना है, वन टू थ्री फोर और फाइव। तो यहाँ हमारा टू पूरा हो गया और नंबर लाइन भी कंप्लीट कर देंगे हम। तो आगे हमें देखना है कौन सा माइनस नंबर दिखना है। तो जीरो के लेफ्ट साइड में हमने निगेटिव नंबर्स दिखाने हैं। तो चलिए क्या कितना चाहिए हमें, फाइव पार्ट्स चाहिए। तो वन से स्टार्ट करेंगे, ये छोटा वन, टू, थ्री, फोर और ये फाइव। तो ये फाइव वाला हो गया। फाइव वाला क्या आ जाएगा, माइनस वन। अब आगे काउंट करना है आपको वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। यहाँ आपका माइनस टू कंप्लीट हो जाएगा और लाइन भी मैंने कंप्लीट की है। अब देखना है हमें पार्ट्स अच्छे से निकाले हैं क्या हमने। तो जीरो लिखा, फाइव पार्ट्स चाहिए क्योंकि डिनोमिनेटर फाइव है। One two three four five, five आ गया, तब वन लिखा, one two three four five, five आ गया, तब टू लिखा। यहाँ भी हमने वैसा ही किया, one two three four five, तो माइनस वन लिखा, one two three four five, minus two लिखा। अब हम नंबर्स देखेंगे।
तो नंबर्स कौन से हैं हमारे? पहला है सेवन अपॉन फाइव। तो सेवन अपॉन फाइव देखने के लिए जीरो के आगे हमें सेवन तक बोलना है, जो कि पॉइंट्स काउंट करने हैं हमें। तो वन टू को नहीं देखना है, सिर्फ सेवन तक काउंट करना है। One two three four five six seven. तो यहाँ मेरा सेवन आ गया, तो यहाँ लिखना है सेवन अपॉन फाइव। देखिए one two three four five six seven, तो सेवन अपॉन फाइव यहाँ आ गया। तो सेवन अपॉन फाइव मतलब कितना है ये देखने के लिए आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो फाइव से सेवन को डिवाइड करेंगे तो फाइव वन ज़ा फाइव आ जाएगा और नीचे टू रह जाएगा। मतलब पहले पूरा जो नंबर है वो पहले लिखना है, बाद में जो जो हमारी रिमाइंडर है वो लिखनी है और फाइव। तो ये है वन पूरा प्लस टू अपॉन फाइव। तो फाइव में से टू पार्ट्स है, इसीलिए ये टू पार्ट्स है, वन टू। पूरा वन आया है हमारा यहाँ और आगे जो आया है वन टू पार्ट्स, मतलब ये टू अपॉन फाइव पार्ट। तो ये मिला के जो है सेवन अपॉन फाइव है। अब आगे हमें देखना है minus two upon five. Minus two कहाँ लिखना है तो निगेटिव निगेटिव जो नंबर है वही हमें देखना है। तो जीरो के लेफ्ट साइड में जाइए और वन टू काउंट करेंगे तो वन टू, टू यहाँ आ गया, मतलब हमारा माइनस टू अपॉन फाइव आ गया। तो यहाँ लिखेंगे माइनस टू अपॉन फाइव। तो ये हो गया पूरा हमारा नंबर। अब जो है माइनस फोर अपॉन फाइव, तो माइनस के साइड ही आपको काउंट करना है। One two three four, four यहाँ आ गया माइनस वन के पहले। तो ये तो यहाँ हमें लिखना है minus four upon five. Count किया हमने जीरो के आगे वन टू थ्री फोर। तो हम पॉइंट को जो है अच्छे से ये करते हैं कि आपको पता चले हमने कौन सा पॉइंट लिया है। तो ये पॉइंट है और ये पॉइंट है। तो ये जो माइनस टू अपॉन फाइव है वो फाइव में से टू पार्ट्स है, वन टू, इसीलिए ये यहाँ आया है। अब माइनस फोर अपॉन फाइव भी कैसा है कि ये वन टू थ्री फोर, मतलब फाइव में से फोर पार्ट है, वो पूरा अभी हुआ नहीं है, तो ये ऐसा आएगा। तो आपको अच्छे से सम, समझा दिया है मैंने, तो आप अच्छे से नंबर लाइन निकाल के आगे के टू एग्जाम्पल्स सॉल्व करने हैं। तो क्या है, जो है माइनस फाइव अपॉन एट है, इलेवन अपॉन एट है, तो क्या करना है आपको, डिनोमिनेटर देखना है। डिनोमिनेटर है एट, तो एट पार्ट्स में उसको डिवाइड करना है। जीरो के आगे वन टू थ्री बोल के एट तक बोलना है और जब एट आ जाएगा तब पूरा वन लिखना है। ऐसे करके आप ये एग्जाम्पल सॉल्व कीजिएगा। पहले डिनोमिनेटर देखना है, जीरो निकालना नंबर लाइन पर, पार्ट्स जितने हैं हमारे डिनोमिनेटर के उतने पार्ट्स निकालने हैं, नंबर लाइन निकालेंगे और नंबर्स दिखाएंगे। तो ये हमारा पूरा हो गया है। अब हम यही रुकते हैं और नेक्स्ट जो है हमारा नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आगे का पार्ट हम आगे के वीडियो में देखेंगे। और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद बच्चों। बाय बाय बच्चों।